हेलो फैंड मैं विकास स्वागत करता हूँ मेरे चैनल हेल्पिंग हैं फॉरेवर पर दोस्तों इस वीडियो में दो स्टॉक्स के बारे में जानकाई देने जा रहा हूं जिनमें की कॉर्परेट एक्षिन हो रहा है और ये दोनों ही कंपनिया बोने से सुला रही है अपने से दारकों के लिए तो चलिए पहली कंपनी देखते हैं तो पहली कंपनी है मिस्टान फूद्स लिम्टिट की कंपनी के बारे में देखे तो जो मार्केट कैप है कंपनी की वो लगभग 162 करोड की है और इसमें जो ऐस ओफ मार्च 22 जो प्रमोटर की हिस्चेदार ये है वो 49. 9.28% की है और अगर कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ देखें पिछले 5 सालों की तो काफी अच्छी रही है 80.26% CAGR पर जो है नोने प्रॉफिट ग्रोथ दी है बोनस का जो रेसो रखा है कंपनी ने वो 1 इस्टू 1 का है इसका मतलब की रिकॉर्ड डेट तक अगर आप इसके स बोनस सेर मिलेगा याने कि आपके सेर जो है वो डबल हो जाएंगे अब इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट रखी है वो है 3 जून 2022 की और ये स्टॉप जो एक्स बोनस होगा वो होगा 2 जून 2022 को तो 2 जून 2022 से पहले अगर आप इस स्टॉप को खरीद लेते हैं या अभी भी खरीदा हुआ है और रिकॉर्ड डेट तक होल्ड करेंगे तो आप जो है इस बोनस इसू के लिए एलिजिबल रहेंगे इस्टॉप का जो है करेंट मार्केट प्राइज जो है वो 23 रुपे 25 पैसे अभी चल रहा है जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं और क्योंकि 2 बोनसलारी है अगर कंपनी के बारे में देखरें त refers कम्पनी का मार्केट कैप लखबग 48,270 करोड का है और इसमें जो प्रमोर्टर की हुल्डिंग है वो 64.89 है अच्छी ख्रमोर्टर की होल्डिंग है इसके साथ-साथ एफ़ आइड की अच्छी अच्छी फूल्डिंग ह कि जो है यहाँ पर growth जी है profit में company ने अब bonus के ratio की बात करें तो 1 is to 2 का यहाँ पर ratio रखा है company ने bonus का तो यहाँ भी अगर आप record date तक इनके share hold करते हैं तो आपको हर 2 share के बदले एक bonus share मिलेगा और इसके लिए जो record date रखी है वो है 7 जून 2022 की तो 7 जून 2022 record date है और जो X bonus होगा यह stock वो होगा 6 जून 2022 को तो 6 जून से पहले अगर आप इस stock को खरीद लेते हैं या फिर अभी भी खरीदा हुआ है और record date तक hold करेंगे तो आप जो है इस bonus issue के लिए eligible रहेंगे stock का current market price अभी 1114 रोपे चल रहा है और यहां भी X bonus date जो की 6 जून की है तब इसका price जो है as per bonus ratio adjust होते देखने को मिलेगा तो दोनों ही stock काफी अच्छे लगते हैं fundamentally बट यह किसी भी प्रकार का recommendation नहीं है तो किसी भी प्रकार का investment करने से पहले आप अपना जो है analysis करें फिर अपने financial advisor इसकी चला जरूर ले आसा करतों जानकारी आपको पसंद आयो भी प्लीज लाइक कीजी वीडियो को subscribe कीजी मेरे थैंक यू